हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल technical ashik में। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अपना एक youtube channel चलाते हैं, उसके बाद दूसरा youtube channel open करना चाहते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है। बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता है कि ek mobile से दो दो youtube channel kaise chala सकते हैं, दो दो youtube channel कैसे क्रिएट कर सकते हैं, दिक्कत हो जाता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपना दूसरा फ़ोन यूज करते हैं, दूसरा फ़ोन पर दूसरा youtube channel चलाते हैं। तो मैं आज इस video में आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप लोग कैसे एक ही mobile से दो दो youtube channel चला सकते हो, वो भी बिल्कुल दो दो ईमेल आईडी से, बिल्कुल एक सिंगल ईमेल आईडी से आपको नहीं चलाना पड़ेगा। दो दो ईमेल आईडी, अलग-अलग ईमेल आईडी से ही आप दो दो अकाउंट आप क्रिएट कर सकते हो। बहुत सारे आपको youtube पे भी वीडियो मिल जाएगा जिसने बोला होगा कि एक ईमेल आईडी से दो दो youtube channel आपको चलाना होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं, आप दो दो ईमेल आईडी से दो दो जो youtube channel आप बिल्कुल चला सकते हो। तो चलो मैं आपको mobile स्क्रीन पे लेके जाता हूँ, आप लोगों को दिखा देता हूँ कि आप लोग कैसे ek mobile से दो दो youtube channel चला सकते हो।
हाय फ्रेंड्स, मैं अपने mobile पे आ चुका हूँ। आने के बाद आपको क्या करना है, आपको जो सिंपल सा आपका जो youtube होता है उसको ओपन करना है। तो मैं मेरा जो youtube ओपन कर लेता हूँ। तो उसके बाद क्या करना है, आपको एक जो लोगो देखने मिलेगा ऊपर की तरफ आपको चैनल का, तो उस लोगो पे आपको क्लिक करना है। तो चलो मैं उस लोगो पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको दूसरा एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्विच अकाउंट का, तो आपको स्विच अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा लोडिंग होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जो प्लस वाला जो आइकन देखने को मिलेगा तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो सिंपल सा आपको मैं प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद थोड़ा लोडिंग होगा, तो उसके बाद आपको ऐसा ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो उसमें आपको क्या करना है, सिंपल सा क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। तो चलो मैं क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर लेता हूँ, फॉर my self पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद थोड़ा लोडिंग होगा। उसके बाद आपको अपना नाम और लास्ट नेम पूछेगा, फर्स्ट नेम लास्ट नेम पूछेगा। तो मैं अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दे देता हूँ। चलो मैंने अपना नाम दे दिया। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पूछेगा, तो चलो मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल दिया। इन्फॉर्मेशन जो होता है मेरा डाल दिया है, आप भी अपना बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल देना। उसके बाद आपको ईमेल आईडी पूछेगा, आपको कौन सा ईमेल आईडी आप रखना चाहते हो। तो मैं मेरे हिसाब से रख लेता हूँ, आप भी अपने हिसाब से रख सकते हो। चलो मैंने अपना जो ईमेल आईडी क्रिएट कर लिया है, चूज कर लिया है, तो आप भी अपना ईमेल आईडी चूज कर लेना। उसके बाद आपको सिंपल सा आपका पासवर्ड मांगेगा, तो चलो मैं अपना पासवर्ड दे देता हूँ, आप भी अपना पासवर्ड दे देना। उसके बाद क्या करना है, आपको यस I am इन पे क्लिक करना है। तो चलो मैं यस I am पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है, तो I am agree पे आपको क्लिक करना है। तो चलो मैं I am agree पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको वेरीफाई होता हुआ देखने को मिलेगा।
तो मेरा फ़िलहाल जो ईमेल आईडी क्रिएट हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपल सा क्या करना है, सिंपल सा आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ जो फिर से आपको लोगो का ऑप्शन मिलेगा तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलो मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको योर चैनल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो उसमें आपको क्लिक करना है। तो मैं इसमें क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको जो चैनल का नाम पूछेगा तो जो आपका नाम है बेसिक सा वही नाम आप रख सकते हो या तो फिर दूसरा रख सकते हो। आपको नीचे की तरफ आपको क्रिएट चैनल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो क्रिएट चैनल वाले जो बटन देखने को मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद मेरा जो चैनल फुलफिल क्रिएट हो चुका है। आप भी ऐसे करके अपना चैनल को क्रिएट कर सकते हो। सिंपल सा क्या करना है आपको, आपको क्या करना है, योर चैनल पे क्लिक करना है। तो चलो मैं योर चैनल पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन देखने को मिलेगा साइट पे, तो आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलो मैं सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको आपका जो नाम पूछेगा तो आप जो बेसिक सा ईमेल आईडी पे अपना नाम दिए थे वही नाम आपको देखने को मिलेगा। तो उसको आप ऐसे पेन वाले बटन पे आप क्लिक करके अपना नाम को चेंज कर सकते हो, जो आपको देना चाहते हो चैनल का नाम वो दे के आप ओके बटन पे क्लिक करके आप जो नाम सही लगे आप दे देना। उसके बाद आपको क्या करना है, आप डिस्क्रिप्शन पे कुछ डालना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन पे लिख के आप अपना जो सेव कर सकते हो। तो चलो मैं तो फ़िलहाल अभी कुछ भी नहीं देना चाहता हूँ, ऐसे ही रहना देना चाहता हूँ, रखना चाहता हूँ, तो मैं ऐसे ही रख दिया हूँ। आप अपने जो हिसाब से आप चेंज कर लेना।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और चैनल पे पहली बार आए तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि यूट्यूब से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहेगी। और आप Instagram पे मुझे फॉलो करना चाहते हो तो Instagram का जो यूज़र नेम है technicalashik 123, जाके आप फॉलो कर सकते हो। आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, जाके आप फॉलो कर सकते हो। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।